समोसे बेचने वाली बहू। आशा और उसकी सास गांव-गांव घूमकर समोसे बेचा करती थी। समोसे ले लो, समोसे ले लो, समोसे, समोसे ले लो, समोसा, ताजा ताजा गर्मा गर्म समोसा ले लो। दिन भर समोसा बेचकर दोनों औरतें घर पहुंचती थी, जहां अंकित आराम से सो रहा होता था। अंकित और आशा बचपन से दोस्त थे। बड़े होते होते इनकी दोस्ती प्यार में बदल गई और इन्होंने एक दूसरे से शादी भी कर लिया। अंकित के परिवार में बस उसकी माँ थी। ये दोनों पति पत्नी कम दोस्त ज्यादा थे, इसलिए आशा अपने पति को भी नाम से बुलाती थी। आशा एक हाउसवाइफ थी और अंकित बैंक में नौकरी करता था। 3 महीने पहले अंकित जिस बैंक में नौकरी करता था वो बैंक बंद हो गया। अंकित की नौकरी जाते ही सास बहू ने समोसे बनाकर बेचने का काम शुरू कर दिया। अब उनका घर समोसे के भरोसे ही चल रहा था। आशा सीधी सादी थी और मेहनती भी, और बिना कुछ बोले घर का काम भी किया करती थी और बाजार में समोसे भी बेचा करती थी। वहीं अंकित दिन भर घर पे पड़ा रहता था। ये बात अंकित की मां को बर्दाश्त नहीं हो रही थी। अंकित को घर बैठे पूरे 3 महीने हो गए थे। अंकित, अब क्या सोच रहा है?
किसका?
अपनी नौकरी का। आज पूरे 3 महीने हो गए तुझे घर बैठे।
हाँ पता है माँ, नौकरी तो ढूंढ ही रहा हूं, पर मिल ही नहीं रही, और जो मिल रही है वो कम पैसे दे रहे हैं। तुम्हें तो पता है ना माँ।
तो क्या हुआ अगर कम पैसे हैं? कम से कम काम तो है, जाकर नौकरी पकड़।
ना, मुझे नहीं करनी है कम पैसों पर नौकरी। वैसे भी घर तो चल ही रहा है ना।
हाँ चल रहा है, क्योंकि बहू और मैं कमाते हैं, पर तू घर का मर्द होकर घर पर पड़ा रहता है। ये भला कोई अच्छी बात है क्या?
माँ अब तुम ताने मत मारो, ढूंढ लूंगा काम।
ढूंढ ले, वरना गांव वाले भी ताने मारेंगे। और तुझे लाइट बिल भरने को कहा था, उसका क्या हुआ?
ओ, मैं तो भूल ही गया था, आज चला जाता हूं।
तभी घर की लाइट चली जाती है। माँ अंकित के आलसीपन से तंग आ गई थी और अंकित को डांट रही थी। अंकित हर काम कल के लिए छोड़ देता और वो कल कभी नहीं आता है। जैसा माँ ने सोचा था, गांव वाले भी बातें बनाने लगे।
अरे ये तो वही है ना, निकम्मा अंकित।
हाँ, सुना है इसकी पत्नी बहुत अच्छे समोसे बनाती है। वो समोसा बेचकर पैसे कमाती है और ये दिन भर घर पर पड़ा रहता है। <laughs>
अंकित की माँ ये सब सुन नहीं सकती थी। उन्होंने ठान लिया कि वो अंकित को सही रास्ते पर लाकर ही रहेंगी। वो घर आई और उन्होंने अंकित को अपने पास बुलाया। अंकित, यहाँ आओ, तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ।
माँ, मैं कोई बच्चा नहीं हूं जो आप मुझे कहानी सुनाएंगी।
किसने कहा कहानी बस बच्चों के लिए होती है? ये कहानी तेरे लिए है और ये तुझे सुननी ही चाहिए।
अच्छा सुनाओ।
एक गांव में एक गरीब पति पत्नी रहते थे। पत्नी घर घर जाकर घर का काम किया करती थी और पति मजदूरी किया करता था। एक रात दोनों खाना खा रहे थे। अच्छा हुआ आज आपको मजदूरी का काम मिल गया, नहीं तो आज भी भूखे पेट सोना पड़ता हमें।
हाँ, आज का तो हो गया, न जाने कल का क्या हो। न जाने भगवान ने हमारी जिंदगी में इतने सारे कष्ट क्यों दिए हैं।
न जाने हमसे का दुश्मनी है ऊपर वाले को, तभी इतनी घोर परेशानियों में फंसा दिया है। दोनों पति पत्नी हर रात भगवान को कोसते, बहुत भला बुरा कहते। अपनी सारी मुश्किलों के लिए वो भगवान को कसूरवार समझते थे और जो भी अंट शंट मन में आता वो कहकर सो जाया करते। एक ऐसी ही रात की बात है। आधी रात के समय उनके घर एक साधु आया और दरवाजा खटखटाने लगा।
कोई है क्या घर में? मेरी मदद कर दो।
ए जी, उठिए, देखिए इतनी रात में कौन घर का दरवाजा ठोक रहा है।
रुको रुको, जाता हूं।
पति ने उठकर दरवाजा खोला।
बेटा, मेरी थोड़ी मदद कर दे। हमसे हो पाएगा तो जरूर करेंगे मदद। बताइए, हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं? मैंने पिछले 2 दिन से कुछ नहीं खाया है बेटा, बहुत भूख लगी है। अगर तुम मुझे थोड़ा भोजन दे दो तो बहुत मेहरबानी होगी।
पति भीतर गया और बिना कुछ सोचे समझे जो भी खाना घर पर था वो साधु के लिए परोस दिया।
बाबा, मैं आपको पेट भर के खाना तो नहीं खिला सकता हूं, पर जो भी भोजन मेरे पास है मैंने सब आपके लिए परोस दिया है। तूने जितना दिया है वही काफी है।
साधु जी ने खाना खाना शुरू कर दिया और साधु महाराज समझ गए कि घर की परिस्थिति ठीक नहीं है। फिर भी उस व्यक्ति ने साधु महाराज को खाना खिलाया। इस बात से वो बहुत प्रसन्न थे और उन्होंने मन बना लिया था कि वो इस व्यक्ति का उद्धार करके ही जाएंगे।
बेटा, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूं। ये लो, ये पारस पत्थर है। इस पत्थर को किसी भी लोहे से लगाओगे तो वो पत्थर सोने का बन जाएगा। मैं एक हफ्ते बाद आऊंगा और ये पारस पत्थर ले जाऊंगा। तब तक ये तुम्हारा है, इसका लाभ उठाओ। अब मैं चलता हूं।
पति ने पारस पत्थर तो ले लिया, पर उसने साधु महाराज की बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। वो वापस जाकर सो गया। अगली सुबह पत्नी बचे हुए खाने को गर्म करने के लिए जाती है तो वो देखती है कि बर्तन तो बिल्कुल खाली है। सुनिए जी, बचा हुआ खाना कहाँ गया? क्या आपने सब खा लिया अकेले?
नहीं, हम नहीं खाए। खाना तो कल रात में ही खत्म हो गया था। रात में साधु बाबा आए थे, उन्हें बहुत भूख लगी थी तो हमने बचा हुआ खाना उन्हें खिला दिया।
क्या हमारे खुद के खाने के लिए लाले पड़े हैं और आपने साधु को खाना खिला दिया, और अब हम क्या खाएंगे? क्या हम दोनों अब पूरे दिन भूखे रहेंगे?
हमने इतना नहीं सोचा, बस खिला दिया। और उन्होंने ये पारस पत्थर दिए हैं। कह रहे थे ये पारस पत्थर किसी भी लोहे में लगाओगे तो वो लोहा सोना बन जाएगा।
काहे का पारस पत्थर? पत्नी ने वो पत्थर लिया और गुस्से में वो पत्थर एक लोहे के बर्तन में दे मारा। पत्थर के छूते ही वो बर्तन सोने का हो गया। पत्नी ने बर्तन नहीं देखा। वो साधु महाराज आपको उल्लू बना गए जी, ऐसा सच में कुछ थोड़ी ना होता है। पति की नजर बर्तन की ओर गई।
हे भगवान, वो देखो, बर्तन तो सच में सोने का बन गया है। देखो देखो।
सोने का बर्तन देखकर उन दोनों की खुशियों का ठिकाना नहीं रहता। अब हम अमीर बन जाएंगे। हम हर दिन पेट भर के खाना खाएंगे, जो मन चाहे वो खरीदेंगे।
हाँ, ये सोने के बर्तन बाजार में बेच आता हूं और अपने खाने के लिए सामान भी लेता आऊंगा।
ठीक है जी, आप जाइए। पति बाजार जाता है और सोने का बर्तन बेचकर घर का सामान खरीद लाता है और बचे हुए पैसों से लोहा खरीदने जाता है।
भाई, लोहे का दाम क्या है?
25 रुपये किलो। ये तो महंगा है, कुछ दिन पहले 20 रुपये किलो था। हर दिन लोहे का दाम कम ज्यादा होते रहता है। तो मैं कल आऊंगा, शायद कल सस्ता हो जाए। आपको जैसा सही लगे।
पति घर चला जाता है और पत्नी को सारी बात बताता है। अच्छा किया आपने, कल लोहे का दाम गिर जाएगा तब ले आना। कोई मूर्ख ही होगा जो महंगे दामों पर लोहा खरीदेगा। <laughs> अगले दिन लोहे का दाम और बढ़ जाता है। पति इस बार भी लोहा नहीं लेता है, वो इंतजार करता है लोहे के दाम का कम होने का। हर दिन लोहे का दाम बढ़ता ही जाता है और ऐसे ही करते करते एक हफ्ता खत्म हो जाता है और साधु महाराज अपना पारस पत्थर लेने वापस आ जाते हैं।
बेटा ये क्या, मैंने तुझे पारस पत्थर दिया था, पर आज भी तेरे और तेरे घर की हालत पहले जैसी ही दिखाई दे रही है। साधु बाबा, मेरे घर में सब मिट्टी के बर्तन हैं। मैं बाजार गया था लोहा लेने, पर लोहे का दाम ज्यादा था, इसलिए मैं लोहे का दाम कम होने का इंतजार कर रहा हूं। जैसे ही लोहे का दाम कम होगा, मैं लोहा ले लूंगा और पारस पत्थर से उसे सोना बना दूंगा। आप एक और दिन के लिए ये पारस पत्थर मुझे दे दीजिए। अरे मूर्ख इंसान, तेरी सोच तेरी उम्र से भी छोटी है। अब मुझे समझ आया भगवान ने तुझे गरीब क्यों बनाया है, क्योंकि तेरी सोच ही छोटी है।
साधु बहुत गुस्से में पारस पत्थर लेकर चले जाते हैं।
<laughs> मां, मैं उस आदमी की जगह होता तो सारे लोहे खरीद लेता, चाहे मुझे किसी भी दाम पर मिले, और सारे लोहे को सोना बनाकर सोने के दाम पर बेचकर अमीर बन जाता।
लेकिन बेटा, आज तू भी उस मूर्ख आदमी की तरह बर्ताव कर रहा है। अभी तुम्हें तुम्हारा समय लोहे के दाम की तरह सस्ता लग रहा है, पर अगर तुम इस समय का सही उपयोग करो, सही दिशा में चलो, तो एक दिन यही वक्त सोने की तरह मूल्यवान बन जाएगा। पारस पत्थर तो तुम खुद हो जो लोहे को सोने का बना सकते हो।
लाइट कैसे आई?
लाइट के साथ आशा भी घर आई। मुझे पता था कि आप लाइट बिल नहीं भरोगे, इसीलिए मैंने भर दिया।
अंकित समझ गया कि माँ उसे क्या समझाना चाहती थी। 2 दिनों के अंदर अंकित ने दूसरी बैंक में जॉब ढूंढ ली और ये देखकर माँ और आशा दोनों बहुत खुश हुए। 1 साल के अंदर अंकित बैंक का मैनेजर बन जाता है और उस दिन के बाद से अंकित आलस छोड़ देता है। उसे समय की अहमियत समझ आ गई थी और वो सही टाइम पर हर काम करता है। वक्त तो पारस पत्थर है, जिसका सही उपयोग करोगे तो सच में सोने जैसी जिंदगी बन जाएगी। इसीलिए आलस में आकर समय व्यर्थ मत करो।
रामपुर गांव में मीना अपनी बहू रोशनी के साथ रहती थी। मीना अपनी बहू पर बहुत ज्यादा अत्याचार करती थी, जिस वजह से रोशनी बहुत ज्यादा परेशान रहती थी। मीना की एक बेटी थी जिसका नाम मनीषा था। मनीषा अब शादी के लायक हो चुकी थी और मीना उसकी शादी किसी अच्छे घर में करना चाहती थी। एक दिन की बात है, रोशनी काम कर रही थी, तभी वहां पर मीना आ गई और रोशनी से कहा, अरे करमचली, तुझसे कितनी बार कहा है कि खाना समय पर बना दिया कर, पर लगता है तुझे समझ में ही नहीं आता है। नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है, खाना बन गया है, मैं अभी आपके लिए लेकर आती हूँ। और ये कहकर रोशनी रसोई में चली गई और वहां से अपनी सास मीना के लिए खाना परोस लाई। खाना लाने के बाद रोशनी ने खाना मीना को दे दिया। मीना ने जब खाना खाया तो उसने रोशनी से कहा, अरे इसमें कितना ज्यादा नमक कर दिया है, क्या तुझे खाना बनाना भी नहीं आता है? अरे माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है, मैंने तो नमक सही डाला था, लगता है गलती से ज्यादा हो गया होगा। आप गुस्सा मत हो, मैं फिर से सब्जी बना देती हूँ। और ये कहकर रोशनी दोबारा से किचन में चली गई। धीरे धीरे समय गुजरता है और एक दिन मनीषा की शादी के लिए कुछ लोग आए और वो रिश्ता तय कर गए। इस बात से मीना बहुत खुश हुई और कुछ समय बाद मनीषा की शादी हो गई। मनीषा की शादी होने के बाद मनीषा के ससुराल वाले भी मनीषा को काफी ज्यादा परेशान करते थे। एक दिन जब मनीषा अपने मायके आई तो उसने अपनी माँ मीना से कहा, माँ मुझे आपसे कुछ बात करनी है। क्या बात करनी है, बताओ बिटिया। तभी वहां पर रोशनी आ गई और रोशनी ने अपनी सास मीना से कहा, माँ जी मैं अपने घर कुछ दिन रह आऊं क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती है। अब तो सोच रही हूँ कि मैं अपने घर कुछ दिन बिताऊं। नहीं, कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। आजकल तेरे कुछ ज्यादा ही पर निकल आए हैं। हमेशा मायके जाना और काम ना करना, बस यही तेरा काम हो गया है। कभी ससुराल पर भी ध्यान दे लिया कर।
माँ जी, मुझे पूरे 1 साल हो गए हैं, मैं मायके नहीं गई हूँ। अब तो मुझे मायके चले जाने दीजिए। दीदी भी तो अपने मायके आई हैं। मुझसे ज्यादा जबान चलाती है, चल जा यहाँ से, बड़ी आई मायके जाने वाली। और ये कहकर उसने रोशनी को वहां से भगा दिया। रोशनी के जाने के बाद मनीषा ने अपनी माँ से कहा, माँ, आपको भाभी से ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए, आखिर वो भी किसी की बेटी है। तू मुझे मत सिखा कि मुझे कैसा व्यवहार करना है। अच्छा, तू मुझे कुछ बता रही थी तो बता। अभी नहीं माँ, जब सही समय आएगा तब मैं आपको बताऊंगी। और ये कहकर मनीषा अपने ससुराल चली। धीरे धीरे समय बीतता है। एक दिन की बात है, मनीषा रोते हुए अपने मायके आई। मनीषा को रोता हुआ देख मीना ने उससे कहा, क्या हुआ बिटिया, तू रो क्यों रही है, मुझे बता क्या परेशानी है। इस पर मनीषा ने अपनी माँ को सारी बात बताई और उनसे कहा, माँ, जिस तरह आप अपनी बहू पर अत्याचार करती हैं, उसी तरह मेरी सास भी मुझ पर बहुत ज्यादा अत्याचार करती है और इसी वजह से अब मैं वापस ससुराल नहीं जाऊंगी। ये सुनकर मीना बहुत ज्यादा परेशान हो गई और उसने मनीषा से कहा, अरे बेटा, पर मैं तेरी भाभी के साथ कहाँ बुरा व्यवहार करती हूँ, मैं तो बस उसे समझाती हूँ। नहीं, मैंने देखा है जिस तरह आप भाभी के साथ व्यवहार करती हैं वैसा ही व्यवहार मेरी सास मेरे साथ करती है। किसी ने बिल्कुल सही कहा है कि जैसा आप सोचोगे या करोगे वैसा ही आपको भी मिलता है। यदि आप किसी के साथ बुरा करते हैं तो आपके साथ भी बुरा ही होता है। ये सुनकर मीना सब समझ गई कि उसने जो कुछ भी अपनी बहू के साथ बुरा किया वही उसकी बेटी के साथ भी हो रहा है। और उसने अपनी बहू रोशनी से माफी मांगते हुए उससे कहा, मुझे माफ कर दे रोशनी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी जो आज तक मैं तुझ पर अत्याचार करती आई। नहीं माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस आप व्यवहार बुरा करती थी। आपको समझना चाहिए कि बहू भी किसी के घर की बेटी होती है। ये सुनकर मीना बहुत खुश हो गई और फिर मनीषा ने अपनी माँ को सारी बात बता दी कि उसने ये सब नाटक किया था, वो अपने ससुराल में बहुत खुश है। ये सुनकर उसकी माँ मीना बहुत खुश हो गई और अब वो अपनी बहू रोशनी के साथ अच्छा व्यवहार करने लगी, क्योंकि उसे समझ में आ गया था कि जैसा वो अपनी बहू के साथ करेगी वैसा ही उसकी बेटी के साथ भी होगा, यानी कि जैसा करोगे या सोचोगे वैसा ही आपको मिलता है।